वेल्कम नमस्का आप देखना एडिया स्रिटे नियूज मैं धम राज दिश्टिर आपका हार्तिक स्वागत करता हूँ और आज आपको दिखाने वाला हूँ राजगीर काबो क्लासकल पार्क जानी एतेहाशिक पार्क जंगल जिसे बेनू बन कहा जाता है तो आईए बिना द रोड के बिलकुल काफी नस्दीक बेनूबल अस्थित है राजगीर कुंड के ठीक वगल में और देखशकते हैं कितना अच्छा लग रहा है पत्थर से बनाया गया रास्ता और यह रहा कुछ रोमांचक तस्वीर जुआप देख रहे हैं इस समय और एक छोटा सा पूल है काफी खुबसूरत और पानी है बीच में और यह रहा लकडी का चार अस्तंभ बाला घर बिस्रा माले तो आप लोग कहा से हैं तो बेनुबन घुमने आये थे बच्चे सब गया रोबे बच्चे रोबे गया हैं तो कैसा लगा मता जी राजगीर में बेनुबन घुम के बहुत ही अच्छा अच्छा चेंज आया इतना साफ शुट्रा अच्छा लगा देखके बहुत ही अच्छा लगा तो कब से घुम रहे हैं राजगीर में अधा तो देख सकते हैं इस परदे के पीछे काम चल रहा है आधा हिस्सा अभी नहीं घुम सकते और बहुत ही अच्छा लगा तो तुम जाते ही होगे हाँ हाँ अधा आज से पचीश साल पहले यहीं अस्वान किया करते थे और उसके बाद गृद कूट परवत के ऊपर जाते थे अपने विद्यार्थियों को पढ़ाने के लिए काफी मनोहर है यह द्रिश्य आज भी उतना ही खुबसूरत है जितना की अपने प्राचीन समय में हुआ करता था समराट भिम्बिसार ने वगवान बुद्धा को उफार सरूप दिया था यह बेनुबन साड़ा हो गर्मी हो बर्शात हो हर दितु में जहां घूमने आते हैं सैलानी और जब कभी भी राजगिर घूमने का प्लान बनाते हैं परियटक तो सबसे पहले टॉप रैंक पे वेनुवन ही आता है कर लें किसी कारण बस आज कम भीड़ है लेकिन तब भी देखे जा सकते हैं परियटक लेकिन कम संख्या में हैं फरवरी का महीना चल रहा है इस जगा पे सांती और सांती की खोस में आते थे लोग और आज भी देख सकते हैं सांती यहां सजीव जिसको अनभव कर सकते हैं चोरे है ठाराब के लिए बिसरा माल है जो कि बिल्कुल पूरी तरह से लकडी का है आज मैं बोशब कुछ दिखाऊंगा आपको जो इस वेनुबन में मौझूद है ऐसे तो वेनुबन जंगल है जहां पेड़ पौधे काफी संख्या में हैं घना जंगल और बीच में पार्क भी है और यहां एक तालाब भी है इसी पार्क में कहते हैं उस तालाब में भगवान बुद्धा अश्नान किया करते थे और उसके वाद शिक्षा देने जाते थे गृत कूड परवत के ऊपर अपने विध्यार्थियों को तो आईए जानते हैं मेरे साथ कुछ लोग मौसूद हैं घूमने आये थे कहां से हैं आप मैं नवादा डिश्टिक्स हैं नवादा डिश्टिक्स हैं क्या नाम है रावल कुमार तो क्या देखने आये थे राजगिर राजगिर बेनुबन घूमने आये थे घूम करके बहुत अच्छा लगा बेनुबन घूमके काफी अच्छा लगा कैसा लगा यहां तलाब के सारो तरफ घूमके और पेड़ पौधे जंगल को देखकर बड़ा बदलाब हुआ है पहले देख सकते हैं दस साल पहले आये थे दस साल पहले आये थे और उसके बाद बेनुबन बदला बदला लग रहा तो मेरे साथ ऐसे ही इनके दोस्ट मौझूद हैं इनसे भी जान लेते हैं की नाम है आपका मेरा नाम सौरब कुमार हुआ अच्छा सौरब जी कौन से कलास में पढ़ते हैं नाइन्थ में पढ़ते हैं तो राजगीर देखने आये थे बेनुबन देखने आये थे सौन भंडार घूम लिया तो कैसा लगा राजगीर घूम के बहुत बदलाब हो गया है बहुत बदलाब हो गया है और बेनुबन में कैसा लग रहा है घूम के तालाब और चारो जो देखकर के बहुत बातावरन अच्छा लग रहा है बातावरन बड़ा अच्छा लग रहा है बहुत अच्छा जवाब दिया आपने और कहते हैं कितना देर पहले आये थे इस पार्क में इस पार्क में करीब तिन-चार साल पहले आये थे और आज कब आये थे और आज कब आये थे कितना देर इस मिट्टा खल चुके अब तब आदा घंटा से भी जादा हो गया लेकिन तब भी मन लग रहा है कि यहीं रुके ही तो थेंक यू हमसे बात करने के लिए धन्यवाद तो देख सकते हैं एक ही जगह बैठे हैं और कहां से आये हैं पहले यह जानते हैं तो कहां से आये हैं सबसे छोटा है आप ही नलंदा खंडर के पास घर है अच्छा राजगीर घुमने आये थे की नाम है अमीत कुमार कैसा ल एक ही गॉं से आये हैं कैसा लगा आपको इस तरह से मतलब घुमते हुए इस बेनुबन में बढ़िया लगा और कहीं गुमने का प्लान है और कहीं नहीं सारे जगह घुम लिए और आप कौन है आपका की नाम सागर कुमार है तो दोस्त हैं आप लोग सब एक ही गौं से आज राजगीर में घुम के राजगीर के जंगल को देख कर बहुत अच्छा लगा इनके साथ ही हैं आईए इन से भी कुछ बात करते हैं आपका कि नाम रहा कुनंसे क्लास में पढ़ते हैं। नाइन्थ में पढ़ते हैं। तो यह बताये गोलूजी राजगीर में घूम के और तरह तरह के चीज़ देखा अपने राजगिर में तो कितने चीज़ को देखा और घूम के कैसा लगा राजगिर में भूमने में तो बहुत अच्छा लगा जगा भी ठीक है सांती लाखा है अच्छा देखा यहां पर स्टैच्व बना हुआ है ट्री का हाथ से करके और बगल में भी देखा एक मोर था पर देख आम ने तो करीब एक घंटा हो गया इस itself में एक घंटा हुग गया तब भी घूमी रहे हैं अभी घूमी रहे है और आप कौन है सर स्याम कुमार स्याम कुमार अच्छा अच्छा स्याम जी सबसेचु चोटे हैं और तो कैसा लग रहा है है साम जी दोस्त के साथ घुमते हुए बहुत अच्छा बहुत अच्छा दो हजार बीस बैठा के रखा करोना काल के कारण लेकिन दो हजारे की इस में दोस्त के साथ घुने का मौका मिल गया मौका मिल गया और पिकनिक भी सेलिब्रेट कर रहे थे आप लोग अच्छा क्या क्या बनाये थे पिकनिक में मुलबार चावल अच्छा मनसहारी आच्छा कोई बात नहीं यह तो आपकी स्वतंतृता जो भी खाना चाहें और यह हैं इनके लाश्ट दोस्त कह सकते हैं एक साथ छे दोस्त हैं हाप डजन और यह लाश्ट मैन क्या नाम है आपका मेरा नाम राजु कुमार सर राजु कुमार हम नालंदा से हैं नालंदा खंदर के बास नालंदा जीला भी अच्छा अच्छा मेरा ब्लोग पढ़ता है राजी अच्छा 2020 में है तो लोगड़ून के कारण गुमने बेरा दुखान भी आ है नालंदा खंदर में अच्छा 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 लॉगड़ून के कारण हम सब कहीं घुमने भी नहीं जाते थे जहर में भस रहना बैटे रहना अभी 2021 से जब लोगड़ून खुला तो दुकान भी चल रही है अच्छी से नहीं चले फिर अभी कुछ को चल रही है इसलिए फिर सोजा जब अभी कम दुखान चले कुछ है कि भूम ले थोड़ा हम सब भी इसलिए हम घूमने के लिए पिकनिक मना आए चीकेन था चावल था सलाद बेगेरा फिर हम सब आपने हमने कुण में भी नहाया बहुत अच्छा लगा यानि र नालंदा फोरेश्ट डिविजन के सोजानने से नोटिश बोर्ड तो आएए जानते हैं क्या लिखा वेनुबन और वंबुस ग्रोफ वस दा रोयल फार्क गिप्टी टू लॉर्ड बुद्धा फोरीज रेशिदेंस एट राजगिर बाई किंग बिंबिशार बिंबिशार क भगवान बुद्धा के लिए एकॉर्डिंग टू गुद्धिश्ट बुद्धिश्ट के अंसार टेडिशन इट वास्ट फेवराइट रेशार्ट्स ऑफ बुद्धा वेन ये स्टेड अट राजगिर कोते हैं काफी आकर्शक और उनका मन्प्रिये ये सगा हुआ करता था अपने बच्चों के नामांकन है तू लॉग इन करें www.rpsbiharsari.com